अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक क्वेश्चन बहुत बार बार रिपीट हो रहा है कि क्या आप क्लोथिंग का बिज़नेस Amazon पे कर सकते हैं? क्या आप यहाँ पे जो है वो क्लोथिंग की प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं? कोई भी शर्ट्स, कोई भी पैंट्स, कोई भी सॉक्स, जो भी आपके जहन में टेक्सटाइल के नाम पे आता है, ठीक है। तो लेट्स चेक। ओके, तो क्लोथिंग की जो प्रोडक्ट्स हैं उनमें मेनली जो प्रोडक्ट्स आती हैं, हम एक बिल्कुल जेनेरिक प्रोडक्ट के साथ स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल हम सर्च करते हैं शर्ट्स फॉर मेन, ठीक है। तो ज़्यादातर जो क्वेश्चन आता है ना, जब आप क्लोथिंग की प्रोडक्ट्स की बात करते हैं तो आप मेनली इन प्रोडक्ट्स की बात कर रहे होते हैं, आप लेदर जैकेट्स की बात कर रहे होते हैं, आप ये जो ट्राउज़र्स हैं इनकी बात कर रहे होते हैं, ठीक है। तो आप अगर आप एक मैन्युफैक्चरर हैं, ठीक है, तब आप इसको सिर्फ कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। कभी भी कंफर्म नहीं है। क्यों कंफर्म नहीं है उसकी मैं आपको रीज़न बताती हूँ। पहली बात, जो सबसे ज़्यादा लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि क्या वो क्लोथिंग का बिज़नेस Amazon पे कर सकते हैं, उनमें सबसे ज़्यादा वो लोग होते हैं जो रिसेलर होते हैं, ठीक है। तो अगर आप एक रिसेलर हैं, यानी कि आपके पास डिफरेंट ब्रांड्स की प्रोडक्ट्स हैं और आप उनको आगे सेल करना चाह रहे हैं Amazon पे, तो वो बिल्कुल भी वायबल नहीं है। अगर कोई बंदा आपसे कहता है कि जी आप ये कर सकते हैं, तो वो जो है वो उसकी खुद वो खुद वहाँ से कुछ बना लेगा, लेकिन आपका उससे कुछ भी नहीं बनेगा, आपका उसका नुकसान ज़रूर हो जाएगा, ठीक है। उसकी रीज़न क्या है, जब आप Amazon पे प्रोडक्ट कोई भी सेल करते हैं ना, तो आप अच्छी खासी पहले रिसर्च करते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आप एक बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरर हैं या आप एक बहुत बड़ा इन्वेस्टर हैं और आपने डिसाइड किया कि मैंने कोई टेक्सटाइल की प्रोडक्ट करनी है, ठीक है। वैसे टेक्सटाइल की products are not very much recommended, आप दूसरी प्रोडक्ट्स किचन की देख सकते हैं, आप स्पोर्ट्स की देख सकते हैं, आप दूसरी प्रोडक्ट्स देख सकते हैं, जैसे ऑफिस की बहुत ज़्यादा रिकमेंडेड नहीं है टेक्सटाइल, ठीक है। स्टिल अगर आप कहते हैं कि नहीं मैंने मैं मैन्युफैक्चरर हूँ पहले से, मेरी सारी प्रोडक्ट्स टेक्सटाइल की ही हैं और मुझे इसी में ही काम करना है, ठीक है, तो उसमें आपको रिकमेंड कर देती हूँ कि फिर आप क्या करेंगे, आपका रोड मैप क्या होगा। आप इस इस चीज़ से बेहतर कि आपके पास जो भी प्रोडक्ट्स हैं आप उनको उठा के यहाँ पे लिस्ट कर दें। आपको चाहिए कि आप सबसे पहले तो मार्केट को सर्च करें, यहाँ पे रिसर्च करें आपके जब भी कोई बंदा शर्ट्स फॉर मेन टाइप कर रहा है तो वो यहाँ पे इन प्रोडक्ट्स में उसको क्या इशू आ रहा है, ठीक है। मार्केट का प्रॉब्लम सॉल्व करें। अगर आप खुद मैन्युफैक्चरर हैं और आपके पास बजट अच्छा खासा, ठीक है, बजट मैं बार बार क्यों कह रही हूँ या मैं बार बार ये क्यों कह रही हूँ कि आपका एक बड़ा इन्वेस्टर होना या ख़ुद बड़ा मैन्युफैक्चरर होना ज़रूरी है। उसकी रीज़न ये है, आप यहाँ पे कंपटीशन देख सकते हैं। जेनेरिक प्रोडक्ट्स में, टेक्सटाइल में मोस्टली जेनेरिक प्रोडक्ट्स आती हैं, उनमें कंपटीशन बहुत हाई होता है, ठीक है। इसको कम्पीट करने के लिए आपको बजट बहुत ज़्यादा चाहिए। आप रिव्यूज़ से आपको आइडिया हो, हो जाएगा कि एक बंदे के पास एक लाख छः हज़ार रिव्यूज़ हैं, ठीक है, एक बंदे के पास चालीस हज़ार रिव्यूज़ हैं। अब क्या होगा, एक बंदे के पास चालीस हज़ार रिव्यूज़ हैं, आपने आज सेलिंग स्टार्ट की, आपके पास एक भी रिव्यू नहीं है, लोग इससे ज़्यादा परचेज़ करेंगे। इन सबको बीट करके टॉप पे आना मुश्किल है। ये थोड़ी सी टेक्निकल चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन टेक्सटाइल में तभी जाएं जब आप खुद मैन्युफैक्चरर हो। अगर आप रीसेलर हैं और आप पाकिस्तान में हैं या किसी भी और कंट्री में हैं जो कि जहाँ पे Amazon नहीं है, तो आपके लिए रिकमेंडेड नहीं है कि आप क्लोथिंग की प्रोडक्ट जो है उनको Amazon पे सेल करें। बेहतर ये है कि आप अपनी जो लोकल मार्केट प्लेस है, ऑनलाइन मार्केट प्लेस या ऑफलाइन, आप वहाँ पे जो है वो उनको सेल करें, ठीक है। अदरवाइज़ अच्छा, मैं आपको थोड़ा सा इसकी थोड़ा सा इसके टेक्निकल चीज़ें बता देती हूँ कि होगा क्या, ठीक है। अगर आप हैं रीसेलर, मैन्युफैक्चरर्स को चेक करना पड़ेगा कि वो कर सकते हैं या नहीं, लेकिन क्योंकि मोस्टली क्वेश्चन रीसेलर्स की तरफ से आता है, रीसेलर वो बंदा होता है जिसके अपना ब्रांड नहीं होता, उसके पास ये डिस्ट्रीब्यूटर होता है कोई बंदा, उसके पास डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स की प्रोडक्ट्स होती हैं। तो एक तो आपको जो प्रोडक्ट है उसकी कॉस्ट आप पे कर रहे होंगे या आपने पे कर दी होगी, ठीक है। उसके बाद आपको उस पर शिपिंग पे करनी पड़ेगी, पाकिस्तान से चाइना या इंडिया से चाइना या जहाँ से भी जो है वो आप उसको शिप करते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर आपने पहले इंटरनेशनल शिपिंग नहीं की तो मोस्टली एक प्रोडक्ट की कॉस्ट से ज़्यादा उसकी शिपिंग चार्जेस होते हैं, ठीक है। एक प्रोडक्ट आपको छः डॉलर्स की पड़ रही है तो उस पर जो शिपिंग है, जो उसकी सिर्फ कॉस्ट है, जो उसकी एक आपको सप्लायर ने या मैन्युफैक्चरर ने कॉस्ट दी, अगर वो छः डॉलर्स है तो उस पर आपको ऑलमोस्ट शिपिंग है वो सात आठ डॉलर्स पड़ी होगी या इससे भी ज़्यादा। डिपेंड करता है प्रोडक्ट कौन सी है और उन सारी चीज़ों पे, ये कोई कंफर्म नहीं है, कोई एग्जैक्ट नंबर्स नहीं है। कॉस्ट आपको पड़ी है, आप मार्केट में देखें, अभी मार्केट में हम देखते हैं कितने की शर्ट सेल हो रही है। ये बंदा सेल कर रहा है सोलह डॉलर्स की ऑलमोस्ट, ये बीस की, ये पंद्रह की, ठीक है। आप सेंट्स भी उनके ऊपर देख रहे हैं कि ये उन्नीस पॉइंट नाइनटीन पॉइंट नाइन नाइन है तो ये ऑलमोस्ट बीस ही है, ठीक है। और ये साढ़े इक्कीस डॉलर्स की सेल कर रहा है। सबसे पहले तो हमें एक स्पेसिफिक तरह की शर्ट्स निकालनी होंगी। अभी हम इनसे हिसाब लगाते हैं कि अगर हमें यहाँ पे सेल करना है, ये बंदा सेल कर रहा है पंद्रह डॉलर्स की, तो मुझे करनी होगी कोई बारह या ग्यारह डॉलर्स की यही वाली चीज़ सेल, ठीक है। एग्जांपल है, अभी करेंगे नहीं करेंगे, क्यों करेंगे और क्यों नहीं करेंगे, ये टेक्निकल चीज़ों में चले जाएंगे हम। तो अभी मुझे सेल करनी है ग्यारह डॉलर्स की, अगर ये बंदा फिफ्टीन की कर रहा है तो, ठीक है। कोई भी प्रोडक्ट, बाकी प्रोडक्ट्स में भी आप यही चीज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास डिफरेंट और भी प्रोडक्ट्स हैं फॉर रीसेल, तो सबसे पहले तो उसकी कॉस्ट, अब क्योंकि हमने खुद तो बनाई नहीं है, जिस बंदे ने हमें वो प्रोडक्ट या वो शर्ट या वो टेक्सटाइल की प्रोडक्ट सेल की हैं, उसने अपना भी प्रॉफिट रखा होगा, ठीक है। तो हम फ़र्ज़ करते हैं कि हमें एक जो शर्ट है वो मिल रही है थ्री पॉइंट एट की, यही वाली, ठीक है। उसमें हमने शिपिंग ऐड कर दी। टेक्सटाइल पे डिफरेंट टैक्सेस होते हैं तो उस पर शिपिंग ज़्यादा पड़ती है आपको डिफरेंट कंट्रीज़ में, जैसे जर्मनी में पड़ेगी और बाकी कंट्रीज़ में आपको चेक करना पड़ेगा जिसमें आप सेल कर रहे होंगे। हम फ़र्ज़ करते हैं कि उस पर हमें शिपिंग पड़ रही है फॉर एग्ज़ाम्पल लेट्स से 2.8, ठीक है, क्योंकि ये रेट चेंज होते रहते हैं तो कुछ भी कंफर्म नहीं है। देन अभी आपको Amazon चार्ज करेगा उस पर FBA फ़ी, ठीक है। अभी Amazon की FBA फ़ी होती है, रेफरल फ़ी होती है, डिफरेंट डिफरेंट तरह की फ़ी होती है उनकी, ठीक है, स्टोरेज फ़ी भी होती है, और वो जो है वो आपको पड़ जाएगी कोई सिक्स डॉलर्स तक, ठीक है। आइडिया है, हर प्रोडक्ट की डिफरेंट डिफरेंट होती है, इस शर्ट की डिफरेंट होगी, शर्ट की फ़ी डिफरेंट होगी, इसकी डिफरेंट होगी। आप हीलियम 10 यूज़ करके उसको फाइंड आउट कर सकते हैं, या कोई भी टूल जो आप यूज़ करते हैं वो आपको FBA फ़ी बताता है, तो that is well and good. Okay, तो अभी ये जो चार्जेस है ना, ये आपको cost plus shipping plus Amazon की फ़ी पड़ गई है, और अभी आपने एडवर्टाइज़ करना है, ठीक है। जो आप करते हैं एडवर्टाइज़, कह लें कि PPC एक मॉन्स्टर है, ठीक है, ख़ास तौर पे जो बड़ी मार्केट प्लेसेस हैं यूएसए और यूके, वहाँ की PPC मॉन्स्टर है, ठीक है, आपका सारा बजट खा जाती है। हम कहते हैं कि एक प्रोडक्ट जब हमारी सेल हुई, उस पर हमारी जो कॉस्ट पर एक्विजिशन आई, कॉस्ट पर एक्विजिशन यानी कि हमारी एक सेल कितने कितना एड स्पेंड करके आ रही है, तो आम, वो हम कहते हैं फॉर एग्जांपल थ्री डॉलर्स हमारे स्पेंड हो रहे हैं एक सेल लाने में। तो अभी आप खुद ही देखें कि अभी तक ये कितने आपकी जो है ना, ये कितने बन गई है, ठीक है। लेट्स कैलकुलेट, ठीक है। आइडिया ये मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, आपको सिर्फ ये नहीं कहना चाह रही हूँ कि नहीं आप ना करें या फिर आप कर लें, आपको एक आइडिया देना चाह रही हूँ कि आपको किस किस तरह की फ़ी पड़ती है जिसको आपने कंसिडर करना होता है डिसीजन लेने से पहले, ठीक है। तो ये 15.6 पे तो अपने आप चली गई, अभी हमने बिल्कुल बेयर मिनिमम चार्जेस लगाए हैं, ठीक है। तो 15.6 हमारी अभी सिर्फ कॉस्ट बनी है, अभी हमने इसमें प्रॉफिट नहीं ऐड किया, ये तो हमारी सिर्फ अब कॉस्ट आ रही है, प्रॉफिट तो अभी हम इसमें निकालेंगे। तो ये बंदा देखें ये सेल कर रहा है और 15.6 पे हमें उसकी रीज़न क्या है, हमें उसकी हमें उसकी जो कॉस्ट है ना वो यहीं पे हमारा एक तो मसला बन गया, ठीक है। देन उसके बाद उसकी ऑप्टिमाइजेशन वगैरह पे काम करके फिर आप इससे भी कम पे लेके जाएंगे तो ये बहुत बड़ा चैलेंज बन जाएगा आपके लिए। उसके बाद इस सबसे बड़ी जो रीज़न है, इस कंपटीशन को बीट करना बहुत मुश्किल है। एज अ रिसेलर, अगर आप रिसेलर हैं या आप डिस्ट्रीब्यूटर हैं, आई डोंट सजेस्ट कि आप इसकी तरफ जाएं। अगर आप मैन्युफैक्चरर हैं तो आपको बहुत ज़्यादा रिसर्च करने की ज़रूरत है, क्योंकि टेक्सटाइल की जो निश है Amazon पे वो मुश्किल है, ठीक है। उसको बीट करना थोड़ा सा मुश्किल है, उसमें उसको उसमें टॉप पे आना थोड़ा सा मुश्किल है। और उसके अलावा अगर आप हैं अगर आप हैं एक इन्वेस्टर, आप कोई मैन्युफैक्चरर नहीं है, आप कोई और प्रोडक्ट कर सकते हैं, किसी और निश में आप जा सकते हैं, तो आई सजेस्ट कि आप ऑफिस प्रोडक्ट्स में जाएं, आप किचन की प्रोडक्ट्स में जाएं, ठीक है। और आप जो है वो वहाँ पे अपना जो है आप उसको फाइंड आउट करें। आपको मैं कुछ कैटेगरीज बता देती हूँ, बेहतर है कि आप उनकी तरफ जाएं। ये वो कैटेगरीज हैं जो कि प्रॉफिटेबल हैं, जहाँ पे प्रोडक्ट्स पे जो है ना वो प्रॉफिट बन जाता है। उनमें होम एंड किचन है, उनमें आप टूल्स एंड होम इम्प्रूवमेंट की तरफ जा सकते हैं, आप स्पोर्ट्स एंड आउटडोर की तरफ जा सकते हैं, आप ऑफिस प्रोडक्ट्स की तरफ जा सकते हैं। ये चार ऐसी कैटेगरीज़ हैं जो कि अच्छी कैटेगरीज़ हैं, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ लक। कोई भी क्वेश्चन हो या आपका टेक्सटाइल से रिलेटेड ही कुछ कोई भी क्यूरी हो, कोई कन्फ्यूजन हो, कोई क्वेश्चन आपके जहन में आ रहा हो, तो यू आर मोस्ट वेलकम कि आप उसको कमेंट्स में लीव कर दें। I try my best to answer that. Thank you so much.